तो जो लोअर वीक है वो काफ़ी बड़ा है as compare to the upper wick, और जो हाई है और जो क्लोज है वो ऑलमोस्ट सेम जगह पर है, ऑलमोस्ट इक्वल है। दैट मीन्स यहाँ पर क्या हो रहा है कि बायर्स यहाँ पर अपने स्ट्रेंथ को दिखा रहे हैं। हाय एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग एक काफ़ी इंपॉर्टेंट पैटर्न के बारे में सीखने जा रहे हैं, जहां पर जो आपका जो रिस्क होता है वो काफ़ी ज़्यादा कम होता है एंड जो प्रॉफिट होता है वो काफ़ी ज़्यादा होता है। But it does not mean कि हमेशा आपको प्रॉफिट ही होगा। यू नीड टू अंडरस्टैंड कि जब भी आप कोई ट्रेड ले रहे हैं ना, सो वहाँ पर चांसेस होते हैं लॉस के, because whenever you are placing the order, अगर मान लो आपने उम्मीद किया कि प्राइस जो है ऊपर जाएगा, and it depends upon multiple things, like let's say you predicted the direction based on technical, fundamental और न्यूज और एनीथिंग, और वो डायरेक्शन अगर अपोजिट चला जाता है तो आपको लॉस होंगे। दैट मीन्स कि जब भी आप ट्रेड करते हो ना, तो लॉसेस के चांसेस हमेशा उतने ही होते हैं जितने चांसेस प्रॉफिटेबिलिटी के होते हैं। The only difference is there is कि आपकी जो एनालिसिस है वो कितनी सही है और कितना आपका एक्सपीरियंस है। अगर आपका एक्सपीरियंस अच्छा है, आप एक ही स्ट्रेटजी को बार बार फॉलो कर रहे हो, तो आपकी जो विनिंग प्रोबेबिलिटी है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। But there is always a risk. ऐसा नहीं है कि hundred percent guarantee, and there are so many terms in the market. So मैं उन सब चीज़ों के बारे में डिस्कस नहीं करूँगा। तो यहाँ पर मैंने एक ट्रेड लिया था, मैं आपको पहले दिखा देता हूँ और मैं उसे स्टॉक के बारे में डिस्कस करूँगा। एल आई सी हाउसिंग फाइनेंस, आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैंने यहाँ पर 7.23 पर बाई किया था एंड 14 पर सेल किया था, और ये दो लॉट था, तो प्रॉफिट जो है अराउंड 13,540 का। इसका लॉट साइज जो है वो 1000 रुपीज़ का, ठीक है, I mean to से 1000 क्वांटिटी का, नॉट 1000 रुपीज़ का। तो अगेन एक सवाल आता है कि सर ये जो आपने जो ट्रेड लिया, ये क्या इसका आपने screener प्रोवाइड किया था? बिकॉज अगर आप ट्रेड शो कर रहे हो तो एटलीस्ट शो मी ना कि आपने उस स्टॉक को कैसे फाइंड आउट किया। तो कुछ समय पहले मैंने आपको एक screener सेट किया था और ये है चार्टिंग का पार्ट 6 में, आप जाके वो वीडियो देख लेना। वहाँ पर मैंने आपको ये पूरा बताया कि किस तरह से इसको कोड किया जाता है, एक एक स्टेप मैंने बताया है, और ये मैंने screener आपको वहाँ पर शेयर किया था। तो मैं इसको जो बीरिस वाला मैं उसको क्लोज करता हूँ और सिर्फ और सिर्फ बुलिश को ऑन करता हूँ। और ये जो मैंने ट्रेड लिया था मैंने 2 दिन पहले लिया था। तो सिंपली यहाँ पर मैंने रन किया। आज जो डेट है वो है फिफ्थ सितंबर, दैट मीन्स कि मुझे चेक करना है थर्ड सितंबर में। और ये रहा L I C housing finance, आपको टॉप पर ही दिख गया। अब जैसे ही ये आ गया, सबसे पहले मुझे अब चार्ट चेक करना है कि चार्ट क्या कह रहा है, बिकॉज यहाँ पर मेरे दोनों कंडीशन फुलफिल हो गए। प्राइस ऊपर जा रहा है, वॉल्यूम बढ़ रहा है। अब ये बोला जाएगा कि सर ये कैसे पता चला? भैया ये मैंने आपको कोड करना सिखाया है पूरी तरह से। चार्टिंग का पार्ट 6, अगर आपको चार्टिंग में अगर खुद से अगर screener को अगर क्रिएट करना है तो इसमें 6 पार्ट मैंने ऑलरेडी बना रखे हैं। आपको जब भी टाइम मिले आप उसे जाके एटलीस्ट एक बार देखें तो कि किस तरह से होता है, क्या पता आपका जो पूरा ट्रेडिंग एक्सपीरियंस है वही इंप्रूव हो जाए।
अब बात करते हैं चार्ट की। मैं उसमें ज़्यादा टाइम नहीं लेना चाहता because video is already posted. तो यहाँ पर एल आई सी हाउसिंग फाइनेंस और ये रहा इसका चार्ट। याद रखिएगा दो दिन पहले, थोड़ा सा ये टाइम ले रहा है, डोंट नो वाई। और ये रहा एल आई सी हाउसिंग फाइनेंस का चार्ट। तो इसको मैंने कई बार डिस्कस किया, मैंने इस वाले ब्रेकआउट पर डिस्कस किया है, मैंने इस वाले ब्रेकआउट पर डिस्कस किया है। जब मैंने थर्ड सितंबर को जब ये चार्ट ओपन किया तो मुझे पता चला कि जो लाइन मैंने यहाँ पर ड्रॉ किया था और यहाँ पर जब ब्रेकआउट दिया था तो इसने अप साइड में काफ़ी अच्छा मूव दिया था एंड एग्जैक्ट मुझे यहाँ पर भी एक ब्रेकआउट होते हुए दिख रहा है। तो एक तो मेरा यहाँ पर कंफर्मेशन हो गया कि चलो भैया चार्ट पर ब्रेकआउट भी आ रहा है, प्राइस और वॉल्यूम तो ऑलरेडी बढ़ रहा था इसलिए हमारा screener उसको फिल्टर आउट किया। लेकिन अगेन एक सवाल अभी भी बचा हुआ कि सर आपने बोला था कि लो रिस्क होगा, जो रिस्क होगा वो मिनिमम होगा। तो सिंपली यहाँ पर मैं ट्रेंड लाइन को ड्रॉ करने जा रहा हूँ, ठीक है। और आप यहाँ पर देखेंगे जो प्राइस है बड़े रेंज से छोटे रेंज की तरफ शिफ्ट होती है और यहाँ पर ये ब्रेकआउट देता है। तो ये मैंने आपको सिखाया कि पहले प्राइस कॉन्ट्रैक्ट होती है एंड उसके बाद एक्सपैंड करती है। अगर आप एक स्प्रिंग को ऐसे दबाएंगे तो वो पहले दबता है, फिर उसके बाद उतनी ही तेज़ी से वो ऊपर की तरफ जाता है। तो this is called price contraction और यहाँ पर एक ब्रेकआउट आया तो यहाँ से आपको बड़े मूव्स देखने को मिल सकते हैं and this is called price expansion. यहाँ पर क्या हुआ कि इस वाले दिन जो वॉल्यूम था वो प्रीवियस फोर डेज से भी ज़्यादा था। दैट मीन्स कि यहाँ पर पहला ब्रेकआउट हमारा परफेक्ट था, दूसरा वॉल्यूम बढ़ रहा था। अगर आप तीसरा अगर कैंडल को अगर ध्यान से देखेंगे तो जो लोअर विक है वो काफ़ी बड़ा है as compare to the upper wick, और जो हाई है और जो क्लोज है वो ऑलमोस्ट सेम जगह पर है, ऑलमोस्ट इक्वल है। दैट मीन्स यहाँ पर क्या हो रहा है कि बायर्स यहाँ पर अपने स्ट्रेंथ को दिखा रहे हैं और जो बॉडी है वो काफ़ी ज़्यादा वाइड है। तो यहाँ पर वॉल्यूम बढ़ रहा था, प्राइस बढ़ रहा था, एक ब्रेकआउट था, प्राइस कॉन्ट्रैक्शन से एक्सपेंशन की तरफ जा रहा था और एक ब्रेकआउट जैसा कि अभी मैंने बताया। तो कई सारी चीज़ें हमारे फेवर में थी और वहीं पर मैंने बाय किया था 740 का कॉल ऑप्शन। अब यहाँ पर बात आएगा सर 740 क्यों, तो यहाँ पर ठीक है मैं एक लाइन यहाँ पर ड्रॉ करता हूँ लगभग ऑलमोस्ट यहाँ पर। तो 735 मेरा फर्स्ट टारगेट था because this should be your first target, because जब प्राइस नीचे से ऊपर की तरफ जाएगा तो ये पहला रेजिस्टेंस यहीं पर फेस करेगा, बिकॉज लास्ट टाइम यहाँ पर इसने फेस किया है, ठीक है। So this is how you connect previous swing high with your current price. तो इस तरह से आप प्राइस को कनेक्ट करते हैं। और अगर आप बात करेंगे strike price की तो क्या था 730, सेवन फोर्टी और बीच में आपका सेवन थर्टी फाइव और सेवन थर्टी सिक्स, तो यहाँ पर मैंने सेवन फोर्टी को सेलेक्ट किया है, ठीक है। तो जैसे ही मेरा प्रीमियम डबल हुआ मैंने अपना सेल कर दिया, ऑलमोस्ट ये डबल है। तो मेरा इसी तरह से ट्रेड होता है कि अगर मान लो अगर मैं प्रीमियम बाय कर रहा हूँ टेन रुपीज़ का, तो मेरा स्टॉप लॉस है फाइव का और मेरा टारगेट होगा मिनिमम ट्वेंटी का। डिपेंडिंग अपॉन कि अगर मार्केट अगर बीच में अगर कुछ और होता है तो मिनिमम मैं फिफ्टीन तो लेके ही निकलूंगा, that means कि फाइव पॉइंट तो लेके ही निकलूंगा। But most of the time I will go with ten का ट्वेंटी और stop loss five, that is one is to two. तो वन इज टू टू में आपको फिफ्टी परसेंट भी अगर एक्यूरेसी है तो आप जीत जाओगे, लेकिन एक्यूरेसी अगर बढ़ जाएगी अगर आप सही तरीके से एनालिसिस कर रहे हो, सही तरीके से पैटर्न को पकड़ रहे हो, तो आपकी जो एक्यूरेसी होगी वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगी, सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट, और उतना ही चाहिए प्रॉफिटेबल होने के लिए। तो I hope कि आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला होगा। Thanks for watching.